हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आया हूँ जी के जी एस के important question A L P shift one में आए हुए हैं। C B T one shift wise दिए गए हैं दो हज़ार अठारह में। तो चलिए बिना देर किए हुए मैं आपको लेकर चलता हूँ प्रश्नों पर। देखिए, ये है A L P C B T one exam दस आठ दो हज़ार अठारह को थर्ड शिफ्ट का। चलिए पहला क्वेश्चन है, विद्युत आवेश की एस आई इकाई क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कूलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापीय अपघटन के दौरान अमोनियम नाइट्रेट उत्पन्न करता है। इसका आंसर हो जाएगा एन टू ओ और S two O. Next question है, वाहनों की हेडलाइट में प्रयुक्त दर्पण कौन सा होता है? इसका आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति के दूसरे समीकरण द्वारा किसके बीच संबंध को दर्शाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा स्थान और समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक धातु और अधातु दोनों के रूप में ही कार्य नहीं करता है? इसका आंसर हो जाएगा बोरॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कूलाम का नियम क्या कहलाता है? कूलाम का कूलाम का नियम क्या कहता है? इसका आंसर हो जाएगा दो बिंदु आवेशों के मध्य आकर्षण या प्रतिकर्षण के बल का परिमाण दो आवेशों की मात्रा के अनुक्रमानुपाती होता है और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर लेकर चलते हैं। मनुष्यों में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, तो कौन सी नहीं है? यकृत। यकृत जो है अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक स्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा विभेदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये A L P C B T one exam तेरह आठ दो हज़ार अठारह फर्स्ट शिफ्ट का है। तो ये क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित होती हैं, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल होती हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा कोलेनकाइमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भौतिकविद ने उत्प्लावक बल के अस्तित्व को व्याख्या की है? इसका आंसर हो जाएगा आर्किमिडीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी एक सतही घटना है? तो इसका आंसर हो जाएगा वाष्पीकरण। अपच का इलाज करने के लिए किस प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा एंटी एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुरूप वस्तु की गतिज ऊर्जा की वृद्धि होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा गति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया में उत्पन्न गैस कौन सी होगी? इसका आंसर हो जाएगा carbon dioxide C O two. Next question है, अमीबा में किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन होता है? इसका आंसर हो जाएगा बाइनरी विखंडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान बने उत्पाद हैं ग्लूकोज। इसका आंसर हो जाएगा ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? शून्य। एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तक सतह अंदर की ओर वक्रीय होती हैं उसे कहा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अवतल दर्पण। देखिए नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam तेरह आठ दो हज़ार अठारह की सेकंड शिफ्ट। इसका क्वेश्चन देखिए, युग्मक संलयन को किसके रूप में परिभाषित किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अंडे के साथ शुक्राणु में एक का संलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क लिटमस पेपर पर शुष्क एच सी एल गैस की क्रिया क्या होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा नीला या लाल लिटमस पेपर अपना रंग नहीं बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडियोधर्मी तत्व नहीं है, तो कौन सा नहीं है? टाइटेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को किस आधार पर व्यवस्थित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा परमाणु संख्या में वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है? तो कितनी है वो? इसका आंसर हो जाएगा सेवन, सात। विद्युत प्रवाह को मापने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा एमीटर। पौधों में हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाती हैं, कौन सा हार्मोन होता है? ऑक्सिन। देखिए नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam तेरह आठ दो हज़ार अठारह की थर्ड शिफ्ट। इसका क्वेश्चन है पहला, कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? काइटिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी ओ टू में कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सत्ताईस दशमलव तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सूखी बर्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूत्री विभाजन के चरण का नाम बताएं जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा मेटाफेज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधातु ऑक्साइड का आमतौर पर होते हैं। अधातु ऑक्साइड आमतौर पर क्या होते हैं? अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी विलयन में नीला लिटमस लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है तो इसका पी एच स्तर कितना होने की संभावना है? तो इसका क्या होगा आंसर? छः। नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam चौदह आठ दो हज़ार अठारह थर्ड शिफ्ट। किसी तने हुए रबर बैंड में किस प्रकार की ऊर्जा होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? स्थितिज ऊर्जा। देखिए यही ऐसा ही क्वेश्चन एक उसमें आता है, किसी तनी हुई कमान में कौन सी ऊर्जा होती है, तो उसका भी आंसर यही होगा, स्थितिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्फीबिया पौधे को किस समूह में रखा गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइटा। यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य है तो वस्तु का विस्थापन कितना होगा? इसका आंसर हो जाएगा शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे ने तो बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है? मतलब ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे न तो बनाया जा सकता है और न नष्ट किया जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा ऊर्जा। हम जो भोजन ग्रहण करते हैं उससे प्राप्त हुई कुछ ऊर्जा किस में संग्रहित होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ग्लाइकोजन। देखिए लास्ट क्वेश्चन है ये, ऐसी कौन सी चीज़ है जो न तो बनाई जा सकती है और न ही नष्ट की जा सकती है? इसका आंसर होता है ऊर्जा। ऊर्जा एक ऐसी चीज़ है जो एक रूप से दूसरे रूप में केवल परिवर्तित की जा सकती है, इसे नष्ट नहीं किया जा सकता और न ही उत्पादन किया जा सकता है इसका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रोपेन का रासायनिक सूत्र कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा C three H six. Sodium hydrogen carbonate के गर्म होने पर निम्न गैसों में से कौन सी गैस छूटती है? तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। वृषणों से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? इसका आंसर हो जाएगा टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिशील वस्तु की गतिज ऊर्जा के ई काइनेटिक एनर्जी किस पर निर्भर करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा द्रव्यमान और वेग। आधुनिक आवर्त सारणी की तीसरी अवधि और आठवें समूह में रखी गई नोबेल गैस का नाम बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आर्गन। देखिए नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam चौदह आठ दो हज़ार अठारह की फर्स्ट शिफ्ट। एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एथाइन। रक्त का कौन सा घटक भोजन सी ओ टू और नाइट्रोजन कचरे का परिवहन करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्लाज्मा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी से भरे एक गिलास में रखा गया नींबू गिलास के बगल से दिखने पर इसके वास्तविक आकार से बड़ा प्रतीत होता है, इसका कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण है प्रकाश का अपवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास द्वारा प्राप्त ऊर्जा को कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में पहला धातु तत्व क्या है? तो एल I, L I बोलें तो लिथियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करते समय निकलने वाली लाल भूरे रंग की गैस का नाम बताएं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Nitrogen dioxide. Next question देखिए, भ्रूण को एक विशेष ऊतक की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त होता है, कहलाता है, क्या कहलाता है? गर्भनाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितारों में प्लाज्मा बनने का कारण है। तो इसका आंसर हो जाएगा उच्च तापमान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से हम इसे ख़त्म कर लेते हैं। और देखिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर लें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो लास्ट पेपरों में आ चुकी हैं वही लेकर आऊँगा मैं, इसके अलावा और कुछ नहीं लेकर आऊँगा। जब तक इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे तो अगले आने वाले भावी एग्ज़ाम, मतलब आगे जो आएंगे सारे एग्ज़ाम, उसमें आपकी बहुत हेल्प करेंगे ये क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडोमीटर एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग गाड़ियों में मापने के लिए किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोस्टेट ग्रंथि किसके नीचे मौजूद होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मूत्राशय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्र में क्रोमेटिड्स जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उस बिंदु का नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा सेंट्रोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा किसका योग होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि किस माध्यम से गुजर नहीं सकती? तो इसका आंसर हो जाएगा निर्वात से नहीं गुजर सकती। निर्वात एक ऐसी चीज़ है नहा जहाँ वायु नहीं होती है और ध्वनि के लिए वायु की आवश्यकता होती है, तो निर्वात में ध्वनि नहीं गुजर सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन सी बारह के एक मोल में कितने परमाणु होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्स दशमलव zero two into ten to the power twenty three, मतलब छः दशमलव जीरो दो इंटू दस पे तेईस की घात। किसका उपयोग पेयजल को कीटाणु रहित करने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ब्लीचिंग पाउडर, जिसे लाल दवा भी बोलते हैं, जो कुएं में कुएं के पानी को शुद्ध करने के लिए डाली जाती है, वो यही होता है। उद्योगों में प्रयुक्त शक्ति की इकाई है हॉर्स पावर। ठीक है, चलिए इससे एक क्वेश्चन आता है, एक हॉर्स पावर बराबर कितना होता है? एक हॉर्स पावर बराबर क्या होता है? तो वो क्या हो जाएगा? सात सौ छियालीस वाट।
सात सौ छियालीस वाट होता है एक हॉर्स पावर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, काम करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऊर्जा। किसी फूल की मादा प्रजनन हिस्से को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंडप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल के समीकरण में किसके बराबर है? बल के समीकरण में एफ, एफ किसके बराबर? एफ क्या होता है? एफ फोर्स होता है। एफ बराबर क्या होता है? M into A, M mass द्रव्यमान और ए त्वरण। कार्बन के निम्न अपरूपों में से धातु विज्ञान में अपचयन एजेंट के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कोक। चलिए नेक्स्ट शिफ्ट है, जल्दी से ख़त्म कर लेते हैं। A L P C B T one exam बीस आठ दो हज़ार अठारह फर्स्ट शिफ्ट है। इसका पहला क्वेश्चन है, खाली जगह में प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाती हैं, तो किस में पाई जाती हैं? सिराओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह के व्यास को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा छेद। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाने का नमक एन ए सी एल किससे बना होता है? इसका आंसर हो जाएगा एक मजबूत अम्ल और एक मजबूत क्षार से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फूल के प्रजनन का भाग कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा पुंकेसर और कार्पल्स। नेक्स्ट, परमाणु संख्या वाला एक तत्व एक क्षारीय ऑक्साइड उत्पन्न करेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी, बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइट्रोजन के किस ऑक्साइड को लफिंग गैस के रूप में जा, जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा एन टू ओ। नेक्स्ट, मानव शरीर का पी एच स्तर होता है, तो कितना होता है? सात पॉइंट जीरो से सात पॉइंट आठ, इसका आंसर हो जाएगा। विद्युत प्रवाह की अंतर्राष्ट्रीय मानक इकाई है एम्पियर। नेक्स्ट, न्यूलैंड्स के आवर्ती वर्गीकरण में दसवां तत्व जैसा दिखता है, मतलब कैसा दिखता है? तीसरा जैसा। नेक्स्ट नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam सत्रह आठ दो हज़ार अठारह सेकंड शिफ्ट। इसका पहला क्वेश्चन है, गतिज ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक बट्टी दो एम बी स्क्वायर। बाहर का एस आई इकाई क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूटन। उस विटामिन का नाम बताएं जिसकी कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है, तो कौन सा विटामिन है? विटामिन के। चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर यह दूधिया हो जाता है, ऐसा किसके निर्माण के कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट है, वायु का निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक कितना है? तो इसका आंसर हो जाएगा एक दशमलव जीरो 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 तीन। ठीक है। नेक्स्ट है, अधात्विक गुण बढ़ता है, कैसे बढ़ता है? सोडियम से क्लोरीन तक।
नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam सत्रह आठ दो हज़ार अठारह थर्ड शिफ्ट। क्वेश्चन है, एक नैनोमीटर क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा दस पे माइनस चार मीटर। नेक्स्ट है, वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा त्वरण। नेक्स्ट है, ध्वनि है, ध्वनि क्या है? यांत्रिक लहर, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य कि क्या होगा? उसका कार्य शून्य। गतिशील जीवाणु कोशिका को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा नर युग्मक। नेक्स्ट है, पौधों में बौनापन निम्नलिखित में से किसके उपचार द्वारा निर्देशित किया जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा जिबरेलिनस अम्ल। नेक्स्ट है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्रकृति में है क्या है? इसका आंसर हो जाएगा उभयधर्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फास्फोरस की परमाणुकता क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा त्रिपरमाणुक। अंडा अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा डिंब वाहिनी। नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one सत्रह आठ दो हज़ार अठारह फर्स्ट शिफ्ट। कौन सा स्थायी ऊतक एक पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है? तो कौन सा है? स्क्लेरेन्काइमा। नेक्स्ट है, किसी एकल आवृत्ति की आवाज़ को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा टोन। प्रजनन के लिए फूलों में आवश्यक अंग कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा पुंकेसर और स्त्रीकेसर। नेक्स्ट है, एक शुष्क सेल में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित रहती है? इसका आंसर हो जाएगा रासायनिक ऊर्जा। नेक्स्ट है, एक वाट बराबर एक जूल प्रति सेकंड, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के आधार पर वर्गीकृत करने का श्रेय किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डमित्री मेंडलीव। नेक्स्ट है, आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को कहाँ पर रखा गया है? तो कहाँ रखा गया है? बाईं ओर, ये इसका आंसर हो जाएगा। किसी परिपथ में विद्युत प्रवाह किसके द्वारा संभव होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनों की गति। नेक्स्ट है, मनुष्यों में अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, तो कौन सी नहीं है? यकृत। स्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक स्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा विभेदन। नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam तेरह आठ दो हज़ार अठारह फर्स्ट शिफ्ट। निम्नलिखित में से किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित होती हैं, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल होती हैं? इसका आंसर हो जाएगा कोलेनकाइमा। किस भौतिकविद ने उत्प्लावक बल के अस्तित्व की व्याख्या की? आर्किमिडीज ने, इस ये इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा एक सतही घटना है? तो इसका आंसर हो जाएगा बाष्पीकरण।
नेक्स्ट है, अपच का इलाज करने के लिए किस प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा एंटी एसिड। किसके अनुरूप वस्तु की गतिज ऊर्जा की वृद्धि होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा गति। नेक्स्ट है, सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया में उत्पन्न गैस कौन सी होगी? इसका आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट है, अमीबा में किस प्रकार का लैंगिक प्रजनन होता है? इसका आंसर हो जाएगा बाइनरी विखंडन। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान बने उत्पाद हैं। इसका आंसर हो जाएगा ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन। नेक्स्ट है, हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। इसका आंसर हो जाएगा शून्य। एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तक सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है उसे कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण। नेक्स्ट है, C B T one exam दो बीस आठ दो हज़ार अठारह थर्ड शिफ्ट। एम कक्षा में समाहित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या है। इसका आंसर हो जाएगा अठारह। मानव प्रजनन, नेक्स्ट है, मानव प्रजनन प्रणाली का कौन सा हिस्सा मां के रक्त के भ्रूण को पोषण प्राप्त करने में मदद करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गर्भनाल। ठीक है। नेक्स्ट है, जंतुओं का कौन सा समूह विशेष रूप से मुक्त रूप से रहने वाले समुद्री जीव हैं? इसका आंसर हो जाएगा एकिनोडर्मेटा। पौधों का सार्वभौमिक प्राकृतिक ऑक्सिन है। इसका आंसर हो जाएगा आई ए ए। नेक्स्ट है, कौन ऊर्ध्वपातन कर सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अमोनियम क्लोराइड। नेक्स्ट है, बल की परिभाषा को किस आधार पर व्याख्यात किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूटन के गति का पहला नियम। नेक्स्ट है, कौन सा जानवर अपना लिंग बदल सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्नेल। नेक्स्ट है, नेक्स्ट शिफ्ट है A L P C B T one exam इक्कीस आठ दो हज़ार अठारह फर्स्ट शिफ्ट। इसका पहला क्वेश्चन है, किस प्रकार के प्रजनन में अधिक विविधता उत्पन्न होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा लैंगिक प्रजनन। नेक्स्ट है, पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्प्लावक बल। नेक्स्ट है, आनुवंशिक सामग्री के वाहक हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा जीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा रासायनिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रजातियों की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने और उनके विलोपन को रोकने के लिए क्या क्या आवश्यक है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रजनन। नेक्स्ट है, ध्वनि की दृढ़ता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिमाण होती है इसे क्या कहा जाता है? प्रतिध्वनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा प्रदान किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा प्लैंक। नेक्स्ट है, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है? तो इसका आंसर हीरा। आधुनिक आवर्त सारणी में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा किस अलग किसे अलग करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा धातुओं को अधातुओं से।
मनुष्यों में एक संयोजी ऊतक के उदाहरण हैं, तो इसका आंसर है हड्डी। कार्बन के उपयोग द्वारा अपचयन करके किस धातु को प्राप्त नहीं किया जा सकता? इसका आंसर हो जाएगा सोडियम। नेक्स्ट है, जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के मध्य से बिजली पारित होती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट है, अणु का गठन करने वाले परमाणुओं की संख्या को क्या कहते हैं? इसका आंसर है परमाणुकता। नेक्स्ट है, बर्फ पानी पर तैरती है क्योंकि इसका घनत्व पानी से कम होता है, ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर सभी क्वेश्चन करा दिए गए हैं आज के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो A L P C B T one में आए हुए हैं वो अगली शिफ्टों के नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, इसलिए मेरा चैनल सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो और भी इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होंगी जो आपको एग्ज़ामों में मदद करेंगी। तो चलिए इसी के साथ मैं अपनी वीडियो एंड करता हूँ और कमेंट में ये बताइए ये आपको वीडियो कैसी लगी। ठीक है, ओके, बाय बाय।